हेलो एवरीवन, आज के एपिसोड में एक बार फिर से आपका स्वागत है। तो चलिए पहले पिछला अभ्यास प्रश्न देख लेते हैं। सवाल था, हाल ही में खबरों में रहे प्रोजेक्ट क्यू स्टार का संबंध किस कंपनी से है? ऑप्शन थे माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, ओपन एआई या फिर टेस्ला। तो इसका सही जवाब था ऑप्शन सी ओपन एआई। चलिए अब इसका विश्लेषण देखते हैं। हाल ही में ओपन एआई के प्रमुख वैज्ञानिक एलिया सुत्स्केवर के नेतृत्व में एक टीम को क्यू स्टार नामक एक नया मॉडल बनाने की अनुमति प्राप्त हुई है। हालांकि विशेषज्ञों द्वारा इसे मानवता के लिए खतरा माना जा रहा है। अब बात करें प्रोजेक्ट क्यू स्टार की, तो क्यू स्टार अनिवार्य रूप से एक एल्गोरिदम है जो प्रारंभिक गणितीय समस्याओं को हल करने में सक्षम है। इसमें वे समस्याएं भी शामिल हैं जो इसके प्रशिक्षण डेटा का हिस्सा नहीं है। यह आर्टिफिशियल जनरल इंटेलिजेंस यानी एजीआई की दिशा में एक महत्वपूर्ण कदम है। एजीआई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एक काल्पनिक क्षमता है जो इसे ऐसे किसी भी बौद्धिक कार्य को करने में सक्षम बनाती है जिसे मानव मस्तिष्क कर सकता है। क्यू स्टार में तार्किक तर्क और अमूर्त अवधारणाओं को समझने की क्षमता है। यह ऐसे अप्रत्याशित व्यवहार या निर्णय भी कर सकता है जिन्हें मनुष्य पहले से समझने में सक्षम नहीं हो सकता है। एजीआई संभवतः कई क्षेत्रों में मानवीय क्षमताओं से आगे निकल सकता है। हालांकि इससे नियंत्रण, सुरक्षा और नैतिकता के मुद्दे उत्पन्न हो सकते हैं। चलिए अब आज के सेशन का पहला सवाल देखते हैं। ग्रीन लीफ वोलेटाइल्स क्या है? आयनिक यौगिक, कार्बनिक यौगिक, सहसंयोजक यौगिक या फिर इनमें से कोई नहीं? तो सही जवाब है ऑप्शन बी कार्बनिक यौगिक। हाल ही में वैज्ञानिकों ने अन्य पौधों द्वारा छोड़े गए ग्रीन लीफ वोलेटाइल्स यानी जीएलवी यौगिकों पर एक शोध किया है। दरअसल इस शोध में वैज्ञानिकों ने पाया कि पौधे एक दूसरे को खतरे से आगाह करते हैं। वैज्ञानिकों ने बताया कि पौधे खतरे में होने पर ग्रीन लीफ वोलेटाइल के रूप में एक यौगिक रिलीज करते हैं जिसमें एक विशेष गंध होती है। ये अन्य पौधों के लिए एक चेतावनी हो सकती है जो उन्हें बताती है कि खतरा निकट है। अब बात करें ग्रीन लीफ वोलेटाइल्स की, तो ये पौधों द्वारा छोड़े गए कार्बनिक यौगिक हैं। इन्हें पौधे द्वारा स्वयं के घायल होने के बाद छोड़ा जाता है। ये लगभग हर पौधे से निकलते हैं जिनमें अल्कोहल, एल्डिहाइड और एस्टर सहित छह कार्बन यानी सी सिक्स यौगिक शामिल होते हैं। ये यौगिक शाकाहारी संक्रमित पौधों के वाष्पशील पदार्थों के सामान्य घटक होते हैं जो पौधे की रक्षा करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। गौरतलब है कि जब किसी पौधे पर हमला होता है तो वो हवा के माध्यम से पर्यावरण में जीएलवी उत्सर्जित करता है। अगला सवाल, वित्त आयोग के गठन संबंधी प्रावधान संविधान के किस अनुच्छेद में उल्लेखित हैं? अनुच्छेद दो सौ अठासी, अनुच्छेद दो सौ चालीस, अनुच्छेद दो सौ निन्यानवे दो या फिर अनुच्छेद दो सौ अस्सी एक। तो सही जवाब है ऑप्शन डी अनुच्छेद दो सौ अस्सी एक। हाल ही में केंद्रीय मंत्रिमंडल ने सोलहवें वित्त आयोग के लिए टर्म्स ऑफ रेफरेंस को मंजूरी दे दी है। सोलहवें वित्त आयोग को अक्टूबर 2025 तक अपनी रिपोर्ट सौंपनी होगी।
आपको बता दें कि वित्त आयोग को अपनी सिफारिशों को सौंपने के लिए आमतौर पर दो वर्ष का समय दिया जाता है। सरकार द्वारा स्वीकार किए जाने पर इसकी सिफारिशें एक अप्रैल 2026 से शुरू होकर पाँच साल के लिए वैध होंगी। पंद्रहवें वित्त आयोग की सिफारिशें इकतीस मार्च 2026 तक छह साल की अवधि को कवर करती हैं, इसलिए सोलहवें वित्त आयोग का गठन प्रस्तावित है। पंद्रहवें वित्त आयोग का गठन एन के सिंह की अध्यक्षता में वर्ष 2017 में किया गया था। गौरतलब है कि संविधान के अनुच्छेद 280 के खंड एक के अनुसार वित्त आयोग का गठन हर पांचवें वर्ष या उससे पहले किया जाना है। वित्त आयोग की मुख्य ज़िम्मेदारी केंद्र और राज्य सरकारों की वित्तीय स्थिति का मूल्यांकन करना है। इसके अलावा उनके बीच करों के बंटवारे की सिफारिश करना और राज्यों के बीच इन करों के वितरण को निर्धारित करने वाले सिद्धांत निर्धारित करना है। चलिए आगे बढ़ते हैं। Mahatma Jyotiba Phule किस क्षेत्र से संबंधित थे? समाज सुधार, लेखक, संगीत या फिर इनमें से कोई नहीं? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन ए, समाज सुधार। बीते 28 नवंबर को Mahatma Jyotiba Phule की पुण्यतिथि मनाई गई। Mahatma Jyotiba Phule महाराष्ट्र के सामाजिक कार्यकर्ता और सुधारकों में से एक थे। इनका पूरा नाम ज्योतिराव गोविंदराव फुले था। इनका जन्म 11 अप्रैल 1827 को महाराष्ट्र के सतारा ज़िले में हुआ था। वो बागवानों और सब्ज़ी किसानों की माली जाति से संबंधित थे। इनकी विचारधारा स्वतंत्रता, समतावाद, समाजवाद पर आधारित थी। इन्होंने अपनी पत्नी सावित्रीबाई फुले को पढ़ना और लिखना सिखाया। इसके साथ ही फुले ने देश से छुआछूत खत्म करने और समाज को सशक्त बनाने का मार्ग प्रशस्त किया। वर्ष 1848 में इन्होंने पुणे में निचली जाति की लड़कियों के लिए एक स्कूल खोला। इन्होंने निचली जातियों के लोगों के अधिकारों के लिए सत्यशोधक समाज का गठन किया। इन्होंने विधवाओं की दयनीय स्थिति को महसूस किया और युवा विधवाओं के लिए एक आश्रम की स्थापना की और अंततः विधवा पुनर्विवाह के विचार के समर्थक बन गए। 28 नवंबर 1890 को तिरसठ वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। चलिए नेक्स्ट सवाल। Rowlett Satyagraha के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? ए, दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया जाने वाला ये पहला सत्याग्रह था। बी, देश के गाँवों से बड़ी भागीदारी वाला ये पहला अखिल भारतीय संघर्ष था। सी, Rowlett Satyagraha के दौरान स्वराज की मांग को पहली बार उठाया गया था। या फिर डी, Rowlett Satyagraha में भाग लेने वालों ने सुनिश्चित करने का प्रयास किया कि ब्रिटिश शासन के खिलाफ लड़ाई में हिंदू और मुसलमान एकजुट रहें। तो इसका सही जवाब है ऑप्शन डी। दक्षिण अफ्रीका से लौटने के बाद चंपारण सत्याग्रह गांधी जी द्वारा शुरू किया गया पहला सत्याग्रह था। 1919 में गांधी जी ने अंग्रेज़ों द्वारा लाए गए रॉलेट एक्ट के विरोध में सत्याग्रह का आह्वान किया। इस कानून ने अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता जैसे मौलिक अधिकारों का दमन करते हुए पुलिस की शक्तियों में इजाफा किया। Rowlett Satyagraha ब्रिटिश सरकार के खिलाफ किया गया प्रथम अखिल भारतीय आंदोलन था, हालाँकि ये मुख्य रूप से शहरों तक सीमित होकर रह गया। जबकि स्वराज की घोषणा वर्ष 1906 में कांग्रेस के मंच से की गई थी। Rowlett Satyagraha में भाग लेने वालों ने सुनिश्चित करने का प्रयास किया कि ब्रिटिश शासन के खिलाफ लड़ाई में हिंदू और मुसलमान एकजुट रहें। चलिए अगला सवाल। हाल ही में किस राज्य केंद्र शासित प्रदेश द्वारा दक्षिण पूर्व एशिया का पहला Night Sky Reserve बनाने की घोषणा की गई है? लद्दाख, चंडीगढ़, राजस्थान या फिर जम्मू और कश्मीर? तो सही जवाब है ऑप्शन ए लद्दाख। हाल ही में केंद्रीय विज्ञान एवं प्रौद्योगिकी राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने लद्दाख में दक्षिण पूर्व एशिया का पहला Night Sky Reserve बनाने की घोषणा की है।
ये चांगथांग वन्यजीव अभयारण्य में पूर्वी लद्दाख के हानले गांव में स्थित होगा। इसमें ऑप्टिकल, इंफ्रारेड और गामा रे दूरबीनों के लिए उच्च ऊंचाई वाली साइटें होंगी। इस अभयारण्य का उद्देश्य खगोल पर्यटन को बढ़ावा देना है। इसे भारतीय खगोल भौतिकी संस्थान बेंगलुरु की मदद से स्थापित किया जा रहा है। केंद्रीय मंत्री ने लद्दाख में एक नए विश्वविद्यालय, मेडिकल और इंजीनियरिंग कॉलेज और एक होटल प्रबंधन संस्थान सहित विभिन्न विकासात्मक पहलुओं का भी उल्लेख किया। इसके अतिरिक्त ये क्षेत्र औषधीय पौधों की व्यावसायिक खेती और खुबानी जैसे स्थानीय उत्पादों के निर्यात पर ध्यान केंद्रित कर रहा है। सरकार फलों और सब्जियों के संरक्षण के लिए प्रौद्योगिकियों में भी निवेश कर रही है और लद्दाख को कार्बन तटस्थ बनाने के लिए प्रयास किए जा रहे हैं। चलिए नेक्स्ट सवाल, निम्नलिखित में से कौन सा वो कोशिकांग है जो प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में नहीं पाया जाता है? कोशिका भित्ति, सूत्रकणिका यानी माइटोकॉन्ड्रिया, जीव द्रव्य कला या प्लाज्मा झिल्ली या फिर राइबोसोम। तो सही आंसर है ऑप्शन बी सूत्रकणिका या माइटोकॉन्ड्रिया। कोशिका में केंद्रक की उपस्थिति के आधार पर कोशिकाएं दो प्रकार की होती हैं, प्रोकैरियोटिक एवं यूकैरियोटिक। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में केंद्रक, केंद्रक झिल्ली और केंद्रिका नहीं पाए जाते हैं। कोशिका द्रव्य में झिल्ली युक्त कोशिकांग जैसे माइटोकॉन्ड्रिया, हरित लवक, गोल्जिकाय, लाइसोसोम अनुपस्थित होते हैं, परंतु 70 एस प्रकार के राइबोसोम्स पाए जाते हैं। प्रोकैरियोटिक कोशिकाओं में डीएनए प्रोटीन के साथ जुड़ा नहीं होता, वह हिस्टोन प्रोटीन का पूर्णतः अभाव होता है। इनमें गुणसूत्रों की संख्या केवल एक होती है। उदाहरण के रूप में जीवाणु तथा नील हरित शैवाल। चलिए अगला सवाल देखते हैं। बुकर पुरस्कार के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला कथन, ये सर्वप्रथम उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रदान किया गया था। और दूसरा कथन, ये अंग्रेजी भाषा में लिखे व यूके व आयरलैंड में प्रकाशित सर्वश्रेष्ठ कथा साहित्य या उपन्यास को दिया जाता है। आपको बताना है कि इनमें से कौन सा कौन से कथन सही है या सही है। केवल एक, केवल दो, एक और दो दोनों, या फिर न तो एक और न ही दो। तो सही जवाब है ऑप्शन सी एक और दो दोनों। हाल ही में 2023 के लिए बुकर पुरस्कार या बुकर प्राइज प्रदान किए गए। पचास हजार पाउंड की इनामी राशि वाला प्रतिष्ठित पुरस्कार एक आयरिश लेखक पॉल लिंच ने जीता है। लिंच ये पुरस्कार जीतने वाले आयरलैंड के पांचवें लेखक हैं। उन्हें अवार्ड उनके पांचवें उपन्यास प्रॉफिट सॉन्ग के लिए दिया गया है। ये लगातार दूसरा साल है जब राजनीतिक संघर्ष पर आधारित किसी उपन्यास को ये बुकर पुरस्कार दिया गया है। ध्यातव्य है कि बुकर पुरस्कार पहली बार उन्नीस सौ उनहत्तर में प्रदान किया गया था। ये प्रत्येक वर्ष अंग्रेजी भाषा में लिखे गए और यूके व आयरलैंड में प्रकाशित सर्वश्रेष्ठ कथा साहित्य उपन्यास को दिया जाता है। ये अंग्रेजी भाषा में अग्रणी साहित्यिक पुरस्कार है। इसमें विजेता को पचास हजार पाउंड के साथ साथ छह शॉर्टलिस्ट किए गए लेखकों में से प्रत्येक को दो हजार पाँच सौ पाउंड दिए जाते हैं। गौरतलब है कि हर साल अंग्रेजी में अनूदित और यूके या आयरलैंड में प्रकाशित कृति को अंतर्राष्ट्रीय बुकर पुरस्कार भी प्रदान किया जाता है। चलिए नेक्स्ट सवाल देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा स्वच्छ ईंधन का एक उदाहरण है? कोक, प्रोपेन, पेट्रोल या फिर मोम? तो सही जवाब है ऑप्शन बी प्रोपेन।
जिस ईंधन के दहन से कम से कम हानिकारक गैसों का उत्सर्जन तथा अधिक से अधिक ऊर्जा की प्राप्ति होती है, वो उतना ही अधिक स्वच्छ ईंधन माना जाता है। वर्तमान समय में हाइड्रोजन स्वच्छ ईंधन का मुख्य उदाहरण है। वस्तुतः ईंधन के रूप में मुख्य रूप से हाइड्रोजन का उपयोग किया जाता है। जिस हाइड्रोकार्बन में कार्बन परमाणु की संख्या जितनी कम होगी, उसके दहन से उतनी ही कम मात्रा में CO2 का उत्सर्जन होगा और वो अधिक स्वच्छ ईंधन की श्रेणी में आएगा। प्रश्न के संदर्भ में प्रोपेन या सीएच में सबसे कम कार्बन परमाणु हैं, अतः ये सबसे अधिक स्वच्छ ईंधन है। स्वच्छ ईंधन के उपयोग को बढ़ावा देने तथा वायुमंडलीय प्रदूषण को कम करने हेतु भारत ने बी एस सिक्स ईंधन के उपयोग को प्रारंभ किया है। चलिए अब नोट कर लीजिए आज का अभ्यास प्रश्न। निम्नलिखित में से किसके द्वारा आवधिक श्रम बल सर्वेक्षण रिपोर्ट जारी की जाती है? ऑप्शन है ए राष्ट्रीय नमूना सर्वेक्षण कार्यालय, बी वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय, सी राष्ट्रीय सांख्यिकी आयोग या फिर डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो सवाल के जवाब कमेंट सेक्शन में देना मत भूलिएगा। साथ ही बताइए कि हमारा एपिसोड आपको कैसा लगता है। तो मुलाकात होगी अगले कार्यक्रम में इस क्वेश्चन के आंसर के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।